अस्सलाम वालेकुम। Telangana residential educational institutions recruitment board TREIRB, जैसे कि आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, ये तेलंगाना रेजिडेंशियल एकेडमी जिसको गुरुकुलम भी कहते हैं, उसका Junior Lecturer यानी PGT का पेपर है। अब यहाँ से देखते हैं पेपर की जो डेट है, वो जो तारीख़ है पेपर की, इम्तिहान की जो तारीख़ है वो है 17 अगस्त और इसकी अब फ़ाइनल आंसर की आ गई है। कुल सवालात कितने हैं इसमें? 100 और कुल नंबर भी 100 हैं। अब यहाँ से हम इसको देखते हैं कि सवालात शुरू होते हैं। शेर मुकम्मल कीजिए। नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, इसको मुकम्मल करना है शेर को। तो क्या है, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। शेर मीर तकी मीर का है और ये तशबीह का बहुत ही बेहतरीन शेर है। इसमें देखिए क्या किया है मैंने कि जितने सवालों में जो ऑप्शन है, पहली बार मैंने इस तरीके से सवालनामे को हल किया है कि उसके जितने भी ऑप्शन हैं उसमें जितने भी सवालात बन सकते हैं उन सब पर सवालात बनाए हैं। नंबर 2, कफन किसका शाहकार है? प्रेमचंद का शाहकार है। ये जामिया इस्लामिया में क़याम के दौरान जब प्रेमचंद बम्बई से वापस आ रहे थे तो दिल्ली में इन्होंने जामिया इस्लामिया में क़याम किया, वहाँ पर इन्होंने इसको लिखा था और ये जामिया में ही छपा था। मंटो का असली नाम क्या है? तो सादत हसन मंटो का असल नाम था। अगला सवाल हम देखेंगे, फोर्ट विलियम कॉलेज किस शहर में कायम किया गया था? फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता में कायम किया गया 4 मई 1800, ये इसके क़याम की तारीख़ है। मैंने यहाँ तारीख़ भी दे दी है। इसी तरीके से ज़्यादातर सवालात को उनसे मुताल्लिक़ दूसरे सवालात के साथ हल किया गया है। अगला सवाल, 6 मिसरे वाली नज़्म को क्या कहते हैं? मुसद्दस, सदस्य से बना है मतलब 6, और मुसद्दस की शक्ल में किस सिन्फ को लिखा जाता है? वो है कसीदा। अगला सवाल, गुबार खातिर किस तरह की किताब है? गुबार खातिर जो है वो ख़ुतूत का मजमुआ है जिनमें इंशाइये की झलक मिलती है और ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के ख़ुतूत का या मकातीब का मजमुआ है। अगला सवाल, उम्मीद की खुशी किसका मजमून है? उम्मीद की खुशी जो है वो सर सैयद अहमद ख़ां का मजमून है। इससे अगला सवाल, खुदाए सुखन किसे कहा जाता है? यानी कि किस शायर को हम जो है वो खुदाए सुखन के लक़ब से याद करते हैं? तो मीर तकी मीर को जो है वो खुदाए सुखन कहा जाता है। अगला सवाल, तराना हिंदी को अल्लामा इकबाल ने लिखा, मगर तराना मिल्ली किसकी नज़्म है? देखिए, तराना हिंदी भी और तराना मिल्ली भी दोनों ही अल्लामा इकबाल की नज़्म हैं। अमजद हैदर आबादी की शायरी किस सिन्फ में शोहरत रखती है? देखिए, अमजद अमजद हैदराबादी का सबसे पहले असल नाम क्या था ये देख लेते हैं। अमजद हैदर आबादी का नाम सैयद अमजद हुसैन था। अमजद हैदर आबादी इनका कलमी नाम या तखल्लुस था और ये जो है वो रुबाई के शायर हुए हैं, मशहूर शायर। गालिब का असल नाम क्या था? मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां गालिब। आगरा में इनकी विलादत हुई और दिल्ली में वफ़ात, यानी कि आगरा में पैदा हुए थे और दिल्ली में इंतकाल हुआ। अगला सवाल, कुतुब शाही ख़ानदान का पहला हुक्मरान, यानी कि जिसने वो कुतुब शाही ख़ानदान की नींव रखी, सुल्तान कुली कुतुबुल मुल्क। अगला सवाल, मखदूम मुहीउद्दीन का ये मजमुआ कलाम नहीं है। मैंने क्या किया इसमें कि किसका कौन सा मजमुआ कलाम है इसको किया है, और जो इनका नहीं है वो किसका है इसको एक साथ किया है। सुर्ख सवेरा मखदूम मुहीउद्दीन का है, गुलेतर मखदूम मुहीउद्दीन का है, और बिसात रक्स जो है वो बसात बिसात रक्स ये भी मखदूम मुहीउद्दीन का है। लहू तरंग जो है वो सिकंदर अली वजद का है, मैंने ये भी इसमें शामिल कर दिया है। अल्ताफ़ हुसैन हाली की पैदाइश, अल्ताफ़ हुसैन हाली अट्ठारह सौ सैंतीस में पानीपत में पैदा हुए, शहर का नाम भी दे दिया गया है इसमें। तरक्की पसंद तहरीक के बानियों के सही ज़ुमरे की निशानदही करें। मुल्क राज आनंद, डॉक्टर घोष, प्रमोद सेन गुप्ता, मोहम्मद दीन तासीर, सज्जाद ज़हीर। लंदन में इन्होंने तरक्की पसंद तहरीक की बुनियाद रखी थी, ये उसके बुनियाद गुजारों में से एक हैं। अगला सवाल, शेर मुकम्मल कीजिए। ये जन्नत मुबारक रहे ज़ाहिदों को, किसका शेर? अल्लामा इकबाल का। ये जन्नत मुबारक रहे ज़ाहिदों को कि मैं आपका सामना चाहता हूँ। अगला सवाल, गालिब किस सदी के शायर हैं? उन्नीसवीं सदी के। अगला सवाल, शेर मुकम्मल कीजिए। कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती, ये गालिब का शेर है। इससे अगला सवाल देखते हैं हम, हाली का असल नाम क्या है? तो अल्ताफ़ हुसैन हाली। सौदा किसका तखल्लुस है? मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, और ये कसीदे के जो है वो बेहतरीन शायर रहे हैं।
अगला सवाल, ये अल्लामा इकबाल का मजमुआ कलाम नहीं है। देखिए इसमें नहीं दे रखा है, पहले हम ये देखेंगे कि अल्लामा इकबाल का मजमुआ कलाम कौन कौन सा है और जो दे रखा है वो किसका है। देखिए बांगे दिरा, बाले जिब्रील, ज़रब कलीम, ये तीनों अल्लामा इकबाल के शेरी मजमुए हैं। दम ईसा किसी का भी नहीं है, तो इसका दुरुस्त जवाब ये है। तज़किरा नुकातुश-शुअरा किसकी तसनीफ़ है? मीर तकी मीर। अगला सवाल, अंजुमन पंजाब का क़याम कब अमल में आया? अट्ठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। इससे अगला सवाल, किसकी ईमा पर हाली ने मुसद्दस मद्दो जज़र इस्लाम लिखी? और उसके बारे में बड़ा मशहूर कौल है कि मुसद्दस हाली को जो है, मुसद्दस मद्दो जज़र इस्लाम को मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने सर सैयद की फरमाइश पर लिखी और उसका भी एक बड़ा मशहूर कौल है कि रोज़ क़यामत जब खुदा पूछेगा कि सर सैयद क्या लाए हो, तो मैं कहूँगा कि हाली से मुसद्दस लिखवा कर लाया हूँ। किसकी ईमा पर लिखी थी? सर सैयद अहमद ख़ां की। ये शिबली नोमानी की तसनीफ़ नहीं है, थोड़ा सा हम इसको बदल लेते हैं। इसमें जो शिबली नोमानी की तसनीफ़ है उस पर बात करते हैं और जो जो किसी और की है उस पर भी बात करते हैं। ये शिबली नोमानी की तसानीफ़ हैं अल-मामून, अल-फ़ारूक़, अल-गज़ाली, तीनों हैं, अल-हारून नहीं है। अगला सवाल, मनाजात बेवा किसकी नज़्म है? मनाजात बेवा जो है वो बहुत ही ज़्यादा मशहूर और बड़ी बेहतरीन नज़्म है जिसको मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखा है। अगला सवाल, डिप्टी नज़ीर अहमद का पहला नावल है। डिप्टी नज़ीर अहमद का भी पहला नावल है और उर्दू का भी पहला नावल है मिरातुल उरूस। और डिप्टी नज़ीर अहमद जो है वो बिजनौर में पैदा हुए और दिल्ली में इनका इंतकाल हुआ। अगला सवाल, रूस का इनकलाब कब रोनुमा हुआ? 1917, 1917। ये किसका शेर है? देखना हर सुबह तुझ रुखसार का है मुताला मतल अनवार का। देखना हर सुबह तुझ रुखसार का है मुताला मतल अनवार का। ये वली मोहम्मद दकनी का शेर है। अगला सवाल, तरक्की पसंद तहरीक की पहली कॉन्फ्रेंस की सदारत किसने की? प्रेमचंद ने की, लखनऊ में की, 1936 में की, और जिसमें प्रेमचंद ने कहा था जो बड़ा मशहूर कौल है, हमें हुस्न का मेयार बदलना होगा। अगला सवाल, नज़्म मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, ये किसकी नज़्म है? फैज़ अहमद फैज़ की। लंदन की एक रात का मुसन्निफ़, लंदन की एक रात जो है वो सैयद सज्जाद ज़हीर का नावल है। अगला सवाल, कृष्ण चंद्र के अफसानों का पहला मजमुआ है। तिलिस्म ख़याल जो है वो कृष्ण चंद्र के अफसानों का पहला मजमुआ है। अगला सवाल, ये मंटो का अफसाना नहीं, हम ये करते हैं कि ये मन, ये किसका अफसाना है? मंटो के अफसाने हैं और इसके अलावा जो है वो किसका है? धुआं, ठंडा गोश्त और हितक, ये तीनों मंटो के हैं, डायन मंटो का नहीं है। अफसाना लाजवंती का मुसन्निफ़ राजेंद्र सिंह बेदी, ये बहुत मशहूर अफसाना है जिसमें लाजवंती को लाजो भी कहा गया है और उसमें आखिरी जुमला जो है कि वो बस गई पर उजड़ गई। ये तरक्की पसंद नक्काद नहीं है। हम देखते हैं कि ये दर, दर्ज ज़ैल तरक्की पसंद नक्काद हैं। मुमताज़ हुसैन तरक्की पसंद, एहतशाम हुसैन तरक्की पसंद, अब्दुल अलीम तरक्की पसंद। रियाज़ अहमद कौन है? ये वैसे बहुत मशहूर नाम नहीं है। सौगंधी किस अफसाने का किरदार है? सौगंधी जो है वो मंटो के हितक का किरदार है। बाकी देखिए इसमें जो और दे, दूसरे दे रखे हैं, लिहाफ इस्मत चुग़ताई का अफसाना है। काली शलवार और बू जो है वो ये भी सादत हसन मंटो के हैं। मीर हसन किस दबिस्तान से वाबस्ता थे? मीर हसन देहलवी भी लिखे जाते हैं। मीर हसन दिल्ली में पैदा हुए और उसके बाद हिजरत करके लखनऊ चले गए। मीर हसन दबिस्तान दिल्ली के मशहूर शायर हुए हैं। अगला सवाल, ये कसीदा गो शायर नहीं है। पहले हम ये कर लेते हैं कि ये कसीदा गो शायर हैं। सौदा कसीदा गो, ज़ौक़ कसीदा गो, मोमिन ने भी कसीदा लिखा है पटियाला के महाराज की शान में हाथी अता करने पर। तो मीर हसन जो है वो नहीं और ये मसनवी के शायर हैं। अगला सवाल, ये शेर किसने लिखा? वो जो हम में तुम में करार था तुम्हें याद हो कि न याद हो, वो जो हम में तुम में करार था तुम्हें याद हो कि न याद हो, वही वादा या नहीं निबाह का तुम्हें याद हो कि न याद हो। हकीम मोमिन खा मोमिन। अगला सवाल, ताजुल मुलूक किस मसनवी का किरदार है? गुलजार नसीम का किरदार है जो कि पंडित दयाशंकर नसीम ने लिखी है। अगला सवाल, अजीज़ अहमद के हवाले से गैर मुतालिक की निशानदही करें। अभी देखिए अजीज़ अहमद के हवाले से अजीज़ अहमद के तीन नावल दे रखे हैं, हवस, गुरेज़, आग, और ज़िद्दी जो है वो इस्मत चुग़ताई का है। अगला सवाल, रोशनाई का मुसन्निफ़ सैयद सज्जाद ज़हीर। अगला सवाल, किसने सर सैयद को उर्दू इंशा परदाजी का मुजद्दिद और इमाम कहा था? शिबली नौमानी ने। अगला सवाल, मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज कब कायम किया गया? यानी कि जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है ये मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज के नाम से कायम किया गया हुआ कॉलेज था 1875 में, 1875 में। अगला सवाल, रिसाला तहज़ीबुल अखलाक कब जारी हुआ? 1870, कहीं कहीं अठारह सौ उनहत्तर भी आता है। अगला सवाल, शिबली नोमानी ने किस किताब को किताबुल मुनाकिब कहा था?
तो किताबुल मुनाकिब भी कहा जाता है उसको और मुदल्लल मद्दाही भी कहा जाता है। ये मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के ज़रिए सर सैयद की लिखी हुई सवाने यानी कि हयात जावेद को किताबुल मुनाकिब और मुदल्लल मद्दाही दोनों कहा जाता है। अगला सवाल, ज़मानी तरतीब से सही ज़ुमरे की निशानदही कीजिए। पहले अलीगढ़ तहरीक है, फिर रोमानी तहरीक है, फिर तरक्की पसंद तहरीक है और सबसे आखिर में जदीदियत है। अगला सवाल, शेर मुकम्मल कीजिए। आधा मिसरा दे रखा है, आधा मिसरा पहला नहीं है। लाए उस बुत को इल्तजा करके, लाए उस बुत को इल्तजा करके, कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके। पंडित दयाशंकर नसीम का शेर है और गुलजार नसीम में है। अगला सवाल, किस अफसाने में आदमी इंसानी कवानीन के गैर इंसानी रवैयों के ख़िलाफ़ सदाए एहतजाज बुलंद करता है? जामुन का पेड़ कृष्ण चंद्र का अफसाना है, जिसको जो है वो हुकूमत के ख़िलाफ़ भी तसव्वुर किया गया था, यानी कि अंग्रेज़ हुकूमत के ख़िलाफ़ उस वक्त माना गया था। और ये बहुत ही बेहतरीन अफसाना है, इसको सभी को पढ़ना चाहिए। अगला सवाल, कृष्ण चंद्र के अफसानों का ज़ुमरा कौन सा है? कालू भंगी, अन्नदाता, महालक्ष्मी का पुल, लाल बाग, ये इनके हैं। यहाँ देखिए तीनों जो है वो कृष्ण चंद्र के हैं, कालू भंगी, महालक्ष्मी का पुल और लाल बाग। गरम कोट राजेंद्र सिंह बेदी का है। यहाँ कालू भंगी, अन्नदाता, लाल बाग हैं, लेकिन राह निजात नहीं है। अगला सवाल, ये हैदर बख्श हैदरी की दास्तान नहीं है। देखिए जो है पहले हम देख लेते हैं कि हैदर बख्श हैदरी की कौन कौन सी दास्तानें हैं और जो नहीं है वो किसकी है। तोता कहानी हैदर बख्श हैदरी, आराइश महफिल हैदर बख्श हैदरी, हफ्ते पैकर हैदर बख्श हैदरी, गुलशन नौबहार मोहम्मद बख्श महजूर की। ये मोहम्मद बख्श महजूर की है। मैंने ऐसा इसलिए किया है ताकि हमें जो है वो जो ऑप्शन में लिखे हुए हैं वो भी जवाब मिल जाए, ताकि आगे आने वाले इम्तिहानात में हम उसको बेहतर कर सकें। अगला सवाल, मिर्ज़ा गालिब का लक़ब मिर्ज़ा नौशा। अगला सवाल, मजमुआ बांगे दिरा की पहली नज़्म कौन सी है? तो हिमालय से बांगे दिरा के शेरी मजमुए की इब्तदा होती है। अगला सवाल, गलत जोड़ की निशानदेही करें। पहले हम सही देख लेते हैं, सही कौन कौन। प्रेमचंद का है निर्मला, बिल्कुल सही है। कृष्णचंद्र एक वायलिन समुद्र किनारे, बिल्कुल सही है। उसके बाद में जो है वो अब्दुल्ला हुसैन रात भी सही है। अली अब्बास हुसैनी कोह कोह खाफ की परी। देखिए ये हैदराबादी उर्दू है जहाँ काफ को खे लिखा जाता है, कोह काफ, वो काफ को अक्सर खे लिखते हैं, तो इसीलिए गलती नहीं है, बल्कि ये वहाँ के स्टाइल ऑफ राइटिंग की खूबी है।
अगला सवाल, दास्तान के हवाले से बेजोड़ की निशानदही करें। तो देखिए, आराइश महफिल ये दास्तान है, सबरस दास्तान है, तिलिस्मी होशरुबा दास्तान है, चौगान हस्ती ये नावल है और ये प्रेमचंद का है। अगला सवाल, लखनऊ की मशहूर दास्तान, यानी कि लखनऊ की मशहूर दास्तान कौन सी है? फसाना अजाइब, गुलबकावली ये भी नहीं है, बाग़ बहार फोर्ट विलियम कॉलेज की है, तोता कहानी, तोता कहानी ये फोर्ट विलियम कॉलेज की है, फसाना अजाइब जो है वो ये लखनऊ की है। अगला सवाल, ये कुर्रतुलैन हैदर का नावल नहीं है दे रखा है इसमें। पहले हम देखेंगे कुर्रतुलैन हैदर का, ये कुर्रतुलैन हैदर के नावल है ऐनी आपा के, और जो नहीं है वो किसका है? कारे जहाँ दराज है, बिल्कुल ऐनी आपा का है, चांदनी बेगम भी ऐनी आपा का है, आखिरी शब के हमसफ़र भी ऐनी आपा का है, खाक और खून ये नसीम हिजाज़ी का है, नसीम हिजाज़ी का है खाक और खून। अगला सवाल, किस नावल में लखनवी तहजीब की दास्तान रक़म की गई है? फिरदौस बरी में नहीं है, मैदान अमल में नहीं है, लखनऊ की सरज़मीन में नहीं है, लेकिन उमराव जान अदा में मुकम्मल लखनऊ की तहजीब है। अगला सवाल, दास्तान बाग़ बहार में किस शहर की तहजीब को पेश किया गया है? दिल्ली। अगला सवाल, ये ख़ुतूत का मजमुआ नहीं है, ये सवाल दे रखा, लेकिन हम करते हैं ये ख़ुतूत का मजमुआ है और जिस जिसके ख़ुतूत का मजमुआ है उसके नाम भी लिख लेते हैं। उर्दू मुअल्ला ऊद हिंदी ये गालिब के हैं, चाय के बाग़ ये ऐनी आपा का है और ये ख़ुतूत नहीं है। उसके अलावा गुबार ख़ातिर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का है, यानी कि इसके अंदर ख़ुतूत या मकातीब नहीं है, चाय के बाग़, और ये ऐनी आपा यानी कुर्रतुलैन हैदर का है। अगला सवाल, ये इंशाइया निगार नहीं है, हम इसको कर देते हैं इंशाइया निगार हैं। रशीद अहमद सिद्दीक़ी भी इंशाइया निगार हैं, कन्हैया लाल कपूर भी इंशाइया निगार हैं, यूसुफ नाजिम भी जो है वो इंशाइया निगार हैं। अब्दुल हलीम शरर ने कोई अफसा कोई इंशाइया नहीं लिखा, इन्होंने तारीख़ी नावल लिखे हैं। अगला सवाल, जहन की आज़ाद तरंग का दूसरा नाम इंशाइया है। अगला सवाल, ये फोर्ट विलियम कॉलेज की दास्तान नहीं है, हम इसको कर लेते हैं ये दर्ज ज़ैल में से फोर्ट विलियम कॉलेज की दास्तान कौन कौन सी हैं? तोता कहानी, बेताल पचीसी, आराइश महफिल तीनों हैं, लेकिन नौ तर्ज मुरस्सो जो है वो अता हुसैन ख़ां तहसीन की लिखी हुई और लखनऊ तहजीब की है। अगला सवाल, नावल के ज़मानी तरतीब का सही ज़ुमरा मरातुल उरूस, फसाना आज़ाद, निर्मला, शिकस्त। अगला सवाल, गलत जोड़ की निशानदही करें। देखिए बाकी सब हम देख लेते हैं कि ये सब सही है। हफीज़ जाला ये फैज़ दस्ते सबा फैज़ का है, मखदूम का गुलेतर है, अल्लामा इकबाल का इसरार खुदी है। ये नगमा राज हफीज़ जालंधी का, जालंधरी का दे रखा है, ये इसमें आ, सही नहीं है। और ये जो है वो मोहम्मद अब्दुर वो मोहम्मद अब्दुल रहीम का। देखिए फैज़ का दस्ते सबा है, हफीज़ जालंधरी का नगमा राज है, मखदूम का जो है वो गुलेतर है और अल्लामा इकबाल के नाम से जो इसरार बेखुदी दे रखा है ये अल्लामा इकबाल का नहीं है, बल्कि ये जो है वो मोहम्मद अब्दुल रहीम का है। किसका है? मोहम्मद अब्दुल रहीम का। यहाँ ये गलती से लग गया है। अगला सवाल, सुबह का शाम करना से क्या मुराद है? रात काटने से। अगला सवाल, ये नुसरती की मसनवी नहीं है, यानी कि नुसरती की मसनवियाँ कौन कौन सी हैं? गुलशन इश्क नुसरती की है, तारीख़ सिकंदरी गुल ये नुसरती की है, अली नामा नुसरती की है। अभी देखिए यूसुफ जुलेखा जो है वो नुसरती की नहीं है, बल्कि ये मुंशी बिशन सिंह नारायण की है। यूसुफ जुलेखा मसनवी जो है वो मुंशी बिशन सिंह नारायण की है। अगला सवाल, मसनवी तूती नामा किसने लिखी है? ये गवासी ने लिखी। अगला सवाल, मीर तकी मीर की मशहूर मसनवी है दरियाए इश्क। ज़ौक़ का असल नाम शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़। अगला सवाल, ये दाग का दीवान नहीं है। देखिए यहाँ दाग के दीवान दे रखे हैं और उसके बारे में कहा आफ्ताब दाग ये दीवान ये दाग दहलवी का है, गुलजार दाग दे गुलजार दाग ये भी दाग दहलवी का है, महताब दाग ये भी दाग दहलवी का है, फरियाद दाग मसनवी है दाग दहलवी की, मजमुआ वो दीवान नहीं है। अगला सवाल, सैयद सैयद आशिक हुसैन सीमाब अकबर आबादी ने कौन सा रिसाला जारी किया था? तो यहाँ इनका मैंने असल नाम भी लिख दिया है। शायर कहाँ से शाये किया था? बम्बई से। यानी कि हमने एक ही सवाल में चार सवाल बना लिए। अगला सवाल, ये शेर किसने लिखा? तेरे माथे पे ये आंचल बहुत खूब है लेकिन, तेरे माथे पे ये आंचल बहुत खूब है लेकिन तू इस आंचल से एक परचम बना लेती तो अच्छा था। यह है मजाज का, इनका मैंने पूरा नाम लिख दिया है असरारुल हक मजाज। एक सवाल में ताकि हम एक से ज़्यादा को कर सकें। अगला सवाल, फ़राक गोरखपुरी के रुबाइयों का मजमुआ। रघुपति सहाय फ़राक गोरखपुरी के रुबाइयों का मजमुआ रूप। अगला सवाल, ये साहिर लुधियानवी का मजमुआ कलाम नहीं है। हम साहिर लुधियानवी के मजमुआ कलाम कर लेते हैं पहले ताकि हमें पता लग जाए कौन कौन से हैं, जो नहीं है उस पर अभी करेंगे। तलखियाँ, आओ के ख्वाब बुने और परछाइयाँ, ये तीनों साहिर लुधियानवी के हैं। लेकिन तारे ग्रेबा जो है वो जानिसार अख्तर का है। किसका है? जानिसार अख्तर, तारे ग्रेबा। अगला सवाल, अमजद हैदर आबादी की खुद नविश्त कौन सी है? जमाल अमजद।
इनकी ये जो है वो बहुत बेहतरीन रुबाई गो शायर थे हैदराबाद के, और सैयद अमजद हुसैन इनका नाम था। जमाल अमजद के नाम से इन्होंने अपनी खुद नविश्त लिखी। अगला सवाल, सैयद आगा हसन अमानत लखनवी का मंजूम ड्रामा है। अब देखिए जो उनका है उसके बारे में बात कर लेते हैं, जो नहीं है उनके बारे में भी लिख लेते हैं। इंद्र सभा है उनका, ये इंद्र सभा जो है वो किसका है? सैयद आगा हसन अमानत लखनवी का। बाकी जो बचे हम इनको देख लेते हैं। हुब्बा खानम प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब का, ये जामिया मिल्लिया के वाइस चांसलर रहे हैं। यहूदी की लड़की आगा हशर काश्मीरी, सिल्वर किंग या नेक परवीन, ये भी आगा हशर काश्मीरी का है। अगला सवाल, ड्रामा आगरा बाज़ार किसकी तख्लीक है? हबीब तनवीर। और हबीब तनवीर कहाँ के रहने वाले थे? रायपुर, आज के छत्तीसगढ़ के। अगला सवाल, मौलाना ज़फ़र अली ख़ां किस अखबार से वाबस्ता थे? देखिए मौलाना ज़फ़र अली ख़ां जो है वो ज़मींदार अखबार से वाबस्ता थे। बाकी जो अखबार हैं अब इनके भी हमने नाम लिख दिए हैं। हमदर्द मौलाना मोहम्मद अली जौहर, पैसा अखबार मुंशी महबूब, और सियासत जो है ये अभी जो है रोज़ रोज़ाना निकलने वाला अखबार है हैदराबाद से। अगला सवाल, मौलाना आज़ाद ने अल हिलाल कब जारी किया? तो अल हिलाल कब जारी हुआ था? 1912 में। अगला सवाल, मौलाना मोहम्मद अली जौहर की तदफीन कहाँ हुई? मौलाना मोहम्मद अली जौहर की तदफीन फ़लस्तीन के अंदर बैतुल मक़दिस में है। कहाँ है ये? मौलाना मोहम्मद अली जौहर जामिया मिल्लिया इस्लामिया के पहले वाइस चांसलर थे, जिनका एक शेर बहुत ही ज़्यादा मशहूर है कि कत्ल हुसैन असल में मर्ग यज़ीद है, कत्ल हुसैन असल में मर्ग यज़ीद है, इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। उनकी तदफीन फ़लस्तीन में है। अगला सवाल, इम्तियाज़ अली ताज किस रिसाले से वाबस्ता थे? तहज़ीब निस्वा। अली सरदार जाफरी की मशहूर तनकीदी किताब, तो ये है तरक्की पसंद अदब, और मंजिल जो है इसमें इनके पांच अफसाने हैं। अगला सवाल, फैज़ अहमद फैज़ का सफ़रनामा, तो देखिए सफ़रनामा जो है वो इनका सफ़रनामा क्यूबा। अब दूसरे जो सफ़रनामे हैं इनके बारे में हम देख लेते हैं। सफ़रनामा इंग्लिस्तान सर सैयद अहमद ख़ान, सफ़रनामा अंदलुस ये काजी वली मोहम्मद। और उसके बाद अगला सवाल देखते हैं हम, अल्लामा इकबाल ने किस यूनिवर्सिटी से डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की डिग्री हासिल की? जर्मन म्यूनिख यूनिवर्सिटी से। अगला सवाल, मोहसिनुल मुल्क का असली नाम। देखिए मोहसिनुल मुल्क का जो असली नाम था वो था सैयद मेहदी अली। अगला सवाल, ये गालिब की नस्र में शामिल नहीं है। हम ये करते हैं, इसको थोड़ा सा बदल लेते हैं कि गालिब की नस्र में ये ये शामिल हैं। ख़ुतूत, दो ख़ुतूत के मजमूए हैं गालिब के, उद हिंदी और उर्दू मुअल्ला। दीबाचा भी लिखा है गालिब ने, तकरीज़ भी लिखी है, लेकिन खाका नहीं लिखा गालिब ने किसी का। अब अगला सवाल देखते हैं, शेफ्ता का मशहूर तज़किरा कौन सा है? तो शेख शेफ्ता का जो मशहूर तज़किरा है वो है गुलशन बेखार। अब इसमें देखते हैं कौन कौन से दे रखे हैं। रेख्ता गोया अली हुसैनी गर्देज़ी का है, नुकातुश-शुअरा मीर तकी मीर का है, तज़किरा हिंदी मुसहफ़ी का है। उसके बाद अगला सवाल देखते हैं, ये दिल्ली कॉलेज के तालिब इल्म रहे हैं, नहीं हटा देते हम पहले इसमें से। मोहम्मद हुसैन आज़ाद दिल्ली कॉलेज के तालिब इल्म रहे हैं, मौलवी ज़काउल्लाह रहे हैं, नज़ीर अहमद रहे हैं, नहीं रहे तो अकबर अलाहाबादी नहीं रहे। अगला सवाल, ज़िक्र मीर का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है? ज़िक्र मीर का ताल्लुक़ जो है ये मीर तकी मीर की खुद नविश्त है, जो ज़बान किस ज़बान में है? फ़ारसी में है, और इसका तर्जुमा जो किया है वो प्रोफेसर ख्वाजा अहमद फ़ारूक़ी ने किया है। अगला सवाल, किस शायर ने कहा था कि मेरी ख, मेरी खवास पसंद है मगर मुझे आवाम से गुफ्तगू करनी है? ये मीर तकी मीर ने अपने बारे में कहा था। अगला सवाल, जाने का नहीं शोर सुखन का मेरे हरगिज़, जाने का नहीं शोर सुखन का मेरे हरगिज़, ता हश्र जहाँ में मेरा दीवान रहेगा। ये किसने कहा था? मीर तकी मीर ने। और इनका एक बड़ा मशहूर शेर हुआ है, मुस्तनद है मेरा फरमाया हुआ, सारे आलम पर हूँ मैं छाया हुआ। इसमें अक्सर लोग जो है वो पहला मिसरा बाद में बाद में पहले पढ़ लेते हैं। अब अगला सवाल है, ये मीर हसन की मसनवी नहीं है। हम सवाल करते हैं कि ये मीर हसन की मसनवी है। सहरुल बयान, गुलजार इरम, मसनवी कस्र जवाहर है, ये तीनों जो है वो किसकी हैं? मीर हसन की है और नुदरत इश्क नहीं है इनकी। अगला सवाल, शुमाली हिंद की पहली नसरी दास्तान किस्सा मेहर अफरोज़ दिलबर। अगला, नासिख का पूरा नाम, तो नासिख का जो पूरा नाम था शेख इमाम बख्श नासिख। अगला सवाल, हैदर अली आतिश किस दबिस्तान से वाबस्ता थे? दबिस्तान लखनऊ। ये दयाशंकर नसीम के उस्ताद थे। पंडित दयाशंकर नसीम के ख़ानदान का ताल्लुक़ किस रियासत से था? पंडित दयाशंकर नसीम जो है वो क्या थे? कश्मीरी ब्राह्मण यानी कश्मीरी पंडित थे, कश्मीर से। अगला सवाल, ये मिर्ज़ा शौक़ की मसनवी नहीं है, ये सवाल पूछा गया, लेकिन हम पूछते हैं पहले हम मिर्ज़ा शौक़ की मसनवियाँ कर लें। देखिए, फ़रेब इश्क, बहार इश्क, ज़हर इश्क, ये तीनों जो है वो तसद्दुक़ हुसैन मिर्ज़ा शौक़ की मसनवी है। दरिया इश्क मीर तकी मीर की है। अगला सवाल, मोहसिन काकोरवी की शोहरत का सबब कसीदा निगारी।
या नातगोई भी उसको हम कह सकते हैं। अब ये देखिए, ये हमारे मुकम्मल सौ सवाल हो गए। अगर इसमें ये देखा जाए कि सबसे ज़्यादा सवाल किस किताब या किस जो है वो उनवान से थे, तो सबसे ज़्यादा सवालात जो हैं वो काविश फ़िक्र फ़न से आए हैं और तकरीबन काविश फ़िक्र फ़न से यहाँ इस सवालनामे में सौ में से तकरीबन पचानवे सवालात आए हैं। अगर हम गौर से देखें तो इससे ज़्यादा भी बढ़ सकते हैं। तो इसी तरीके के और सवालनामे भी जो Educational Updates ग्रुप पर मौजूद हैं। अगर आपको इस सवालनामे की पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है Educational Updates का, आप वहां से इसको हासिल कर सकते हैं।